Presenting a chemical reaction with the help of symbol and formula of the substances involved in it is known as chemical equation. यानी हम बोल सकते हैं कि एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें केमिकल रिएक्शन को रिप्रेजेंट किया जाता है सैम्बल की मदद से और फार्मूला की मदद से, ठीक है। यानी कि एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें केमिकल रिएक्शन को हम कैसे शो कर रहे हैं, सैम्बल की मदद से और फार्मूला की मदद से, उसे हम क्या बोलेंगे, Chemical Equation. इसका मतलब जो ये है एलिमेंट है, एलिमेंट को हम क्या कर रहे हैं, एक सैम्बल और एक फार्मूला के, ये क्या होगा हमारा फार्मूला और क्या हो गया, सैम्बल की मदद से हम इसे शो कर रहे हैं ना इक्वेशन को, इसे ही हम बोलेंगे Chemical Equation, है ना। यानी जिस केमिकल रिएक्शन को शो किया गया सैम्बल एंड फार्मूला की मदद से। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे ये क्या है, बैलेंस नहीं है, है ना, अनबैलेंस है, तो इसे हम बैलेंस चाहे तो कर सकते हैं, है ना। बैलेंस करने के तरीके मैं आपको समझाऊंगी अभी। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं Chemical Equation भी कितने टाइप के होते हैं, दो टाइप के होते हैं। First is balance equation and second is unbalance equation. So अब हम देखते हैं बैलेंस इक्वेशन क्या है और अनबैलेंस इक्वेशन क्या है। सो, आप पेशेंस के साथ देखें, है ना, जब आप पूरी वीडियो को देखेंगे तो होप आपको पूरी तरह ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा एंड अच्छे से आपको समझ में आएगी। तो चलिए हम देखते हैं बैलेंस इक्वेशन क्या होता है। The number of atoms of each element the same on both side of the arrow is balanced chemical equation. Okay, इसका मतलब क्या बोल रहा है यहाँ पे, number of atom each element, यानी जो भी ये एलिमेंट है एरो के left side and right side. Okay, तो जो एरो के राइट साइड और लेफ्ट साइड में है, ठीक है, ये क्या है, ये जो एलिमेंट है ये दोनों का एटम्स जो है ये क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। एटम it means यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, दो है, है ना। तो ये जो केमिकल, अ, इक्वेशन है इसमें दोनों साइड एलिमेंट्स में क्या होने चाहिए, नंबर ऑफ एटम सेम होने चाहिए, तो हम बोल सकते हैं कि it is a balance equation. तो आप ध्यान से देखें क्या ये बैलेंस इक्वेशन है, आप एक बार खुद से ट्राई करें। ओके, सो तो क्या आप समझे, आपने समझा कि ये बैलेंस इक्वेशन जो है ये एक्चुअली बैलेंस नहीं है, ठीक है, तो इसे हम बैलेंस करेंगे। तो फर्स्ट is यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, दो है, तो यहाँ पे हम दो करेंगे और यहाँ पे दो किए तो क्या हो गया, ये इक्वेशन ऑलमोस्ट बैलेंस हो चुका है, है ना।
तो अब देखते हैं अनबैलेंस इक्वेशन क्या होता है। If atoms of each element not balance so it is called unbalance equation. यानी इसमें कहा जा रहा है कि जो भी एलिमेंट होता है, ठीक है, दोनों साइड में जो एलिमेंट होता है इसका जो एटम होता है एक्चुअली इक्वल नहीं है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, अनबैलेंस इक्वेशन। यानी यहाँ पे जब हमने यहाँ पे टू किया और यहाँ पे टू किया तो ये क्या हो गया था हमारा, बैलेंस इक्वेशन हो गया था। बट यहाँ पे ये क्या है, बैलेंस नहीं है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, अनबैलेंस इक्वेशन।